और इसी मुद्रे पर चर्चा के लिए हमारे साथ हमारे खास महमान जूड़े राजकुमार शर्म की लिए में की सब्टेबी को भी हमारे महमान को अपना इस सरकार के इस कारकाल का अंतिम बजट पेश करने जा रहे हैं जैसा कि उन्होंने कहा है कि यह बजट युवाओं के लिए खास कर चात्रों के लिए स्टूडेंट्स के लिए समर्पित होगा पिछला बजट हमने मुख्य रूप से क्रशी के ओपर पेश किया था इ हम पांस रुपे का महिलाओं को घर में यूज़ करने वाला सलंडर देने जा रहे हैं और चात्रों के लिए अने को प्रकार की योजना है जिससे उनको पढ़ाई में लाब मिलेगा ऐसा है बजट आने वाला आठ फरवरी को पेश होगा सर यूवाओं के लिए क्या फोकस करेंगे क्योंकि लगातार यूवा जो है वो इन दिनों जो पेपर लीग के मामले उनसे काफी परिशान है देखे दीबग जी पेपर लीग के मामले में पहले भी राजस्तान के लोगपरी मुख्यमंतर कह चुके हैं कि पेपर लीग के माम से पूरे राजस्तान के चात्र चात्राओं को आवाम को विश्वास दिलाता हूं कि राजस्तान के लोगपरिया मुख्यमंतरी आदर्णी अशोग घहलोजी के नेतरत में चात्रों के साथ अन्याएनी होगा यह दर्द उनको भी है दर्द हमको भी है दर्द आपको भी है जित जिने भी ऐसे अपरादी हैं चाह वो छोटा हो चाह बड़ा हो किसी को भी बखसा नहीं जाएगा हम निश्पक्ष और इमानदारी से और बहुत साफ सुतरे तरीके से आगामी जो एक्षाम होंगे उनको कराएंगे और जो भी होगा उसको वी पिछे डाला जाएगा ते तो सनाखो के पीछे जो भी अपरादी हैं उनको डाला जाएगा इस तरीके की बात यहां पर कर रहे हैं राच्कुमार जी एक चीचीज और मैं आप से समझना चाहूँगा हम बाते करते है कि मुख्यमंत्री ने भी काई कि जो भी दो शीते उन पर कारवाई की गई है तमाम बाते हमारे हमने देखा रहूं कि इस तरह की जो घटनाओं में लिप सर्गना है उनको किसी को भी बक्सा नहीं जाएगा राजस्तान के किसी भी छात्र चात्रा के साथ ऐसा अन्या नहीं होना चीए बहुत दर्द होता है जब वो किराय का कमरा लेके पढ़ते हैं अपने किराय के कमरे में रहते हैं घ अधिकार नहीं है उसको सलक्सों की बीचे डालने का उनका मन बारबार रहता है और मैं फिर आपको रिपीट करना चाहता हूं राजस्तान के तमाम चात्र चात्राओं को विश्वास दिलाता हूं कि इस बार अगर कोई भी ऐसा पकड़ में आया उसको भकसा नहीं जाएगा चाहा वो चोटा हो और चाहा वो बड़ा हो तो मालिय जाएगी कोई पुकता इस बार बजट में घोशना कर दी जाएगी मिश्चित तोर पर इस बजट में चातर चात्राओं के हित में कोई ऐसा जुरू कारून लाये जाएगा जिससे इस तरह के अपराजियों को किसी भी रूप में खुली सांस लेने का अधिकार नहीं होगा महिला इतों को लेकर क्या करें आप महिना इतों को लेकर कि हमने आपको पहले भी कहा कि लगबख हम 500 रुपे का सेंडर उनको देने जा रहे हैं 35 लाग स्मार्ट फोन देंगे हम पहले भी उडान योजना के तहर 12 सरकार जो बजट पर नजर आएगा आट परवरी को जो बजट आने वाला है बजट आएगा तब ही पता चलेगा बजट से पहले हम तो पूरा अनुमान लगा सकते हैं लेकिन मुझे उमीद है राजस्तान के लोगपरिया मुख्यमंत्री आदरनी अशोग गहलो जी महिलाओ मैलाओं के परती बहुत जदा सवेज चल रहते हैं उनकी सुरक्षा के पूरे इंदजाम किये जाते हैं चात्राओं के इंदजाम किये जाते हैं उनके सेनेटरी नेपकिन्स की उनको चिंता है उसलिए उन्होंने ओडान योजदा बनाई है और मैलाओं को 35 लाग स्मार्ट दिये जाएंगे राजस्तान के मुख्यमंत्री चाहते हैं कि राजस्तान में महिलाएं पुरुषों से आगे बड़े ऐसे उनकी बारंबार इच्छा रहती है जो गैस्ट हैं मदन प्रजाबत जी मदन जी आपको भी बहुत-बहुत स्वागत है मदन जी आप सुन रहे थे भी राजकुमार जी की बातों को किस तरीके से देखते हैं आप कि कैसा होगा यह बजट फिर दिपग जी देखिए पिछले चाहर साल में जिस तरीके से मानिनी मुख्यमंत्री जी अपनी कुर्सी बचाने के लिए कार्यकरताओं को विदायकों को और जनता को यह दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं बहुत अपने पिछला बजट इन्होंने किसानों को समर्पित किया था और बोला था किसान बजट है अगर आपने बजट देखा होगा तो केंदर सरकार के बजट का पूरा का पूरा पीपेश्ट करके यहां बोला गया कि किसानों का बजट है लेकिन आज इस्तिति अगर आप चिंतन की बात करें इनका चिंतन सीविर चल रहा था अगर आप चिंतन की बात करें तो आज किसानों के पास में बिजली की समश्या सबसे बड़ी समश्या बनी हुई है जिस तरीके स किसान को बजली नहीं मिलरी जिस तरीकhe से राजस्तान में यूरिय का ज STEVEN लोगों ने देखा इसी तरीके से किसानों के साथ में जो है अन्या यह हुआ कि हमारी सरकार जो है आट सो पचास रुपे का किसानों को छूट देती थी दिल के महिलाओं को सम्टिन बाटे जा रहे हैं आप देखिए कि इस राजस्तान में दुर्गती से सबसे ज़्यादा अगर किसी की है वो तीन वर्ग है पहला वर्ग किसान है दूसरा वर्ग महिला है तीसरा वर्ग जो है वो युवा है बेरोजगार है तो इनकी दुर्गती किस तरी आज ऐसी है कि राजस्तान में दुराचार और बलातकार के अंदर किस तरीके से मामले आते हैं ये पिछली बार भी राजकुमार जी बैटे थे केते कि कल भी मानिनी मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि हमने F.I.R. जादा लिखना चालू कर दिया इसलिए गटना है बढ़ती है आ गरित महिलाओं के साथ जिंदा जला दिया जाता है जेपुर की राजदानी में हो रहा है ये तो बैखना की सरकार है इसके ळावा किसी तरीके की सरकार नहीं है और फिर वोई कुर्सी बचाने के लिए मानिनी मुख्यमंत्री जी निखाने की कोशिश करेंगे चुनावी करेंगे क्या है उस्तति में क्या बजट करेंगे सिर्फ गोष्णा है होई गी जब समय ता सरकार के पास में जब कुछ कर दिखाना था राजस्तान के लिए सरकार नहीं करी सरकार ने किया क्या बू माप्यों को छूट दी सरकार ने क्या किया बजरी मापियाओं को छूट दी सरकार ने क्या किया जो पेपर लीग के मापियाओं उनको छूट दी आप बड़ी कारवाई किये ना इन्होंने बड़ी कारवाई ये की कि जालोरी को बेदाग छोड़ दिया इन्होंने बड़ी कारवाई ये कि कि मानिनी मुख्य मंत्री जी ने कल सारे अफसरों को clean sheet दे दी कि इसमें कोई अफसर और कोई वो नहीं है तो ये बड़ी कारवाई है ना जो अपरादी होते हैं दोसी होते हैं उनकी बड़ी कारवाई ये होती है दीपक जी कि उनका आई कारड बनता है और राउल गांदी के साथ में कदमताल करते हैं जो जेल कारड के आते हैं बड़ी कारवाई इसको कहते हैं दीपक जी कि जिनके पुत्रों के नाम इसमें आते हैं जेल कारवाई न उनको बोर्ड में उपाद्यक्ष बनाये जाता है उनको reward बड़ी कार्वाई यह की कि राजस्तान से पैसा और सरकार इनवौ尤क पैसार्वाय में राजस्तान से घाल रहा है। ब्रस्टा चार होएगा जब मुख्यमंग्लियों जी और आपको जानकार संगे लिए ने देपक जी नी मुख्य मंत्री जी सबको clean sheet देते हैं अभियोजन की security नहीं मिलती जिस तरीके से SOG ने इस पर चर्चा बाद में किलने हैं अज बजट पर चर्चा गलने हैं इनको यह वह सरकार है जो महिलाओं की नेपकिन की बात कर रहे हैं इनके मंत्री जो है ना विदान सभा में कहते हैं मर्दों का परदेश है ऐसी सरकार के मंत्री जो बहुत कम वक्त बचा है क्योंकि आचर सहींता भी लग जाएगी तो ऐसे में उसको अमली जामा कैसे पहना पाएंगे क्योंकि वक्त बहुत कम होगा आपके पास का को पूरा करने के लिए देखे दिपक जी भारती जिनता पा जोट को सच बोलते हैं जोट को कैसे लूटा जाए ब्रश्टाचार कैसे किया जाए जनता को कैसे लूटा जाए और यहां से पैसे चोरी करके और वहां पे कैसे बेजा जाए इंगा जोट को सच कैसे बोला जाए और इनको प्रभावशाली तरीके से बोलना आता है जोड से बोलना आता है और यह इसको कम समय में पूरा कैसे कर पाएंगे यह सवाल था बीजेपी ने अभी कटारिया जी नहीं हमको यह कहा कि आप पैसा कहां से लाओगे मैं आपको आपके चैनल यह मादियम से कहना चाहता हूँ कि अब तक जितने भी बज़ट अपने पेस किये हमने असी पीस दी अब दोनों मैंसाथ बने रही हैं वह साथ में श्याम सुंदर शर्मा भी जुड़ेंगे जो की वरिश्पत्रकार हैं उनसे भी जानेंगे कि आखिर क्या कुछ इस खास इस बजट में रहने वाला है क्या कुछ उनके नजरीये से वह देखते हैं कि बजट में क्या कुछ करते हैं शामधी आपसे समझना चाहेंगे कि आपको क्या लगता है क्योंकि चुनावी साल है बहुत कम समय बचा करीब दस महीने का समय बचा है चुनावों के अंदर तो ऐसे में यह जो बजट इसमें क्या कुछ खास रहेगा कि देखी जीपर की यह बात सही है कि यह चुन कुछ मिशन तै किये जाएंगे जिसमें देखे का उनको रोजगार कैसे मिले किस परकार से क्या हो उसमें कुछ सीजें विशेश रूप से सामने आएगी और वेकिंसी एक लाग नए पदों को भरने का गोश्णा मुख्यमंतिजी करेंगे बजट में और आप देखेगा कि जब अगर बजट आएगा तो आप सामाजिक शुरक्षा जो प्रस्ताव पारित किया है उसके तहत कोई न कोई ऐसी चीज आएगी जिससे केंद्र सरकार से का जाएगा कि वेंडर्स वगरा जो है वो अगर 60 साल का हो जाता है या फिर उसके विरुजगार हो जाता है तो उस इस तरह से हम पैंशन देख उसके है उसके कैसे सहरा बने एक नई गोशना होगी क्योंकि देखे ये वोटों की राजनिती का फैसला करते हैं तो व्यापक पैमाने पर प्रदेश में वेंडर है और वेंडर को कुछ दिये जाने का सरकार कोई नो कोई ऐसा लाएगी जिससे क देखे उनको भी लाब ले पुरानी पैंशन योजना को उन्होंने पहले गोशना की थी उसे लागू रखेंगे तो जिस परकार से बजट है बजट लोग लुबावना होगा और वो 500 रुपे का सिलेंडर वाली बात है वो देंगे और और भी कुछ चीजे जो राहूल गांदी जो कहके गए थे कि हमारी सरकार उन लोगों का विशेश ध्यान रखेगी तो मुख्यमंती जी ने कुछ चीजे पारित किया और देखे वो जा रहे मिलने के लिए उन निस्तारी को और राहूल गांदी के दिशा निर्देश में कुछ अगर मिलेगा वहां स तो गरे और कॉंग्रेस अदिवेशन में जो कुस्ते किया वो बजट में लाएंगे तो ऐसा नहीं है कि आप जो बारबार जो बदन जी को में सुन रहा था बदन जी आपकी केंदर सरकार भी अपकी बजट लाएगी वो चुना भी होगा क्योंकि अगले माना दो वोट आप क्योंढां आएगा तो इसलिए आप कुछ भी लाओगे तो बहुत ठीक होगा और राज़ेस्तान सरकार अगर बजट में कोई प्रावदान करती है तो आप संका प्रकट करते हो क्योंकि आप पैश संदूर जी, अम तो चाहते हैं, शांसूंदर शाम सुंदर जी सरकार को कोई पहला बजट पर एक नट अरे सुनिये शाम सुनिया पहला बजट नहीं है सरकार का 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 शाम सुनिया पहला बजट अच्छा बता दीजे कि आज किसान जो है वो बिजली के बिल कितनी बार बढ़ाई है सरकार तो बढ़ाने वाली नहीं थी नो बार बढ़ाई है और बिजली में छूट जो आट सो पचास रुपे का अनुदान देती थी शाम जी पूछे मुख्यमंद्री जी ने क्यों बंद क किस तरीके से ब्लेक हो रहा था यूरिया और किस तरीके से जमाखोरों का राच चल रहा था यहां पर तो वह शाम जी दिखेगा नहीं चार साल में एक लाग रोगजार मुख्यमंद्री जी कहते थे चार साल में चार लाग रोजगार देने वाले थे मुख्यमंद्री जी आ कॉले में आज मुक्हिषमंत्री अशुक गईलोग बजट से पूरु संबाद कर रहे हैं कि तेपक बजट से पहले पूरु जो संबाद होता है वह अलग-अलग वर्गों के साथ मुक्हिषमंत्री अशुक करते हैं इस बार पर बी मुख्यवंतरिय असो गैलोट का जो बजट से पूर संवाद है वो लगतार जारी है पहले छात्रों से यवाओं से महीलाओं से खिसानों से और अलग-अलग जो एंजियोज हैं सामाजिक संगठने उनसे भी मुक्यमंत्रिय असोग गैलोद ने संवाद किया और आज अभी सची वाले में मुक्यमंत्रिय असोग गैलोद का ये संवाद जारी है आज करमचारी संगटनों के साथ मुक्यमंत्रिय असोग गैलोद ये संवाद कर रहे हैं चुकि कोशिस यही रहती है सरकार की और चुकि चुनावी बजट भी रहेगा अंतिम वर्स है चुनाव का वर्स है और ऐसे में सरकार का प्रियासे की कोई कमी ना रहे किसी भी वर्क की नाराजगी ना रहे ऐसे में सभी को साथते हुए ये बजट पेस किया जाएगा लगातार संवाद है वो दोर जारी है और आज करमचारी संगटन है उनके साथ लगातार संवाद मुक्यमंत्रिय असोग गैलोद कर रहे हैं और देखे करमचारियों की जो मांगे हैं लंबे समय से हैं कई विसंगति प्रतिनिद्यों को यहां पर बुलाया है उनसे संवाद कर रहे हैं चुकि पहला कारेकाल जब मुक्यमंत्रिय असोग गैलोद का था तो वह इस बात के लिए जिम्मदारी मांते हैं कि करमचारियों की नाराजगी उस वक्त रही और इसी के कारण सरकार है दोबारा कॉंग्र का बड़ा फैसला किया करमचारियों के हित्में तो करमचारियों को इस बार भी मुख्यमंत्रिय असोग गैलोद और व्जिय को अगते हैं र हुए लेकिन वह भी मुख्यमंत्री असों गैलोट से बाचीत के लिए अड़े हुए है तो फिलाल करमचारी संगट्रों के साथ मुख्यमंत्री असों गैलोट वारता यहां पर कर रहे हैं और प्रियास है कि इस बजट में किसी भी वर्ग की नाराजगी ना रहे सबी वर्गों का ध दिनेश तमाम जानकर के लिए बहुत बहुत शुक्री आपका आप हमाई साथ जोड़े और दिनेश जो कसाना है हमारे सहीओ के वह में बता रहे थे कि सभी वर्गों का ध्यान रखा जाए इसकी कोशिश यहां पर सरकार कर रही है क्योंकि इस सरकार का आज इस बार आखरी देखने को मिलेगा कि चुनावी साल है इसलिए चुनाव से पूर की तैयारियों की जलग भी इस बजट में देखने को मिलेगी देखे दीपक जी पहले जो हमने चार बजट तीन बजट पेस किये चौथा बजट अब यह अंतिम बजट आ रहा है हमारा मैं आपको निवेद जट दवर यह से तैयारी उसे तरह से होती है तो मैं आपको निवेदन करना चाहता हूं कि जो बजट आएगा वह राजASTान की जंता कि हित का बजट होगा जो बजट आएगा वह 880 बजट होगा लोग लुबाव नहीं का लिए कि चुनावारे चुनावारे चुनाू Gall фильм को कि हमको भी चुनावे जाना है और उस मिथक को तोड़ना है कि एक बार वीजेपी एक बार कॉंग्रेस मैं आपके चैनल के मादम से राजस्तान की जिन्ता को विश्वास दे रहाना चाहता हूं कि इस बार दुबारा हमारी कॉंग्रेस की सरकार 2023 पे जीतेगी और अशोगेलो तो शोगेडिक की बार बार इच्छा रहती है कि बजट अच्छा भजट हो चातरों के हितमे मैदाव के जितने हैं तमाम तरह के पिशने पहलत्या और रजास्तान को लाब मेरे मंने वां ने कालेके लिए के नियुक्ट क्रमचारियों के लिए कि लिए खेमराज कमिटी बनी थी बता तो तो ना साथवा वेतन आयोग मुख्यमंत्री जी ने निए वसंद्राजी ने किया है 2017 में और उसी के लिए वेतन विसंगतियों के लिए बनाता है केमराज कमिटी का इन्हों को पता नहीं है तृत्य स्रेणी के अध्यापक जो है वह आस बरी नजर से चार साल से सरकार को देख रहे हैं इन्होंने उद्योग लगा रखा ट्रांस्फर उद्योग यह कहते है पॉलिस ही बनेगी न तो कहता हूं तो तो परतम स्रेणी और दित् उसलिए दूसरे राज्यों में MSP के ऊपर खरीद हो रही है कॉंग्रेस सरकार की नाकामी के कारण लंपी के अंदर किस तरीके से गाईयों की परिशानी हुए लिए नहीं है उर्वक की चोरी होती है उसमें मानिनी मुख्यमंत्रीजी के भाई का आता है अब बताओ क्या कैस बच्चे ने समुए बलादकार में एक नाबालिक के साथ में नाम आया और मानिया मुख्यमंत्रीजी ने बजट में यह नहीं है जैसे बजट में नहीं है यह तो बरिश्टाचार की बात कर रहे ना बजट में यह कह रहे हैं युवाओं का पेपर चोरी के ओपर हम कानून अरे ऐसा कानून किस काम का जिसको आप लागू नहीं करा पते ऐसा कानून किस काम का जिसका बैह अपरादियों में नहीं होता ऐसा कानून किस काम का जिसके अंदर आपके घर में चोरों को बिठा के रखा है कानून काम कहां से करेगा चलिए हमाई साथ में शाम सुन्दर शर्मा जी वरिश्पत्र का रहे हैं वो भी जोड़े हैं शाम जी मैं आप से समझने चाहिए एक आम आदमी के नाते आप क्या सोचते हैं कि बजट में मोटे तोर पर किन बातों का जिक्र होना चाहिए क्या कुछ घोशना ही होनी चाहिए शाम सुन्दर यह 2018 से आएं तो किती बार कारेकाल बढ़ा है बता रहा हो आप अब अब शुरेश गर्ट साब को भेजते तो वह समझ में आती नहीं मेरे पार आती है आप तो केवल ब्रस्ताचार और केवल उसी में लगए बजट एक बजट होता है और देखें बजट का मै तो सरकार के पर टेक्स लगाने का ज्यादा कुछ है नहीं केवल टेक्स जो दो यह लीकर पर या पेट्रोल पर दो यह पर टेक्स लगा सकते हैं तो आप वहां वापस से आये वह चाहते हैं कि सब्सक्राइब कितने होगे आप तो गिनवा दो आप जनलिस्ट हो तो यह पर लिए चार साल में सरकार के मैं गिनवाता हूं युवाओं को निश्यत रूप से इस बार नई भड़ती भी विलेगी वार नहीं तरीके से पर लिक चोड़ी कराएंगे शामजी कुछ मिशन आएंगे सामने और उनको कुस्तों कुछ ऐसा मिल पाएगा और देके बेंडर जो छोटे दुकानदार है छोटे मज़ूर है उन शोसल सुकेटी का जो बिल आएगा सामने और युवाओं और महिलाओं के लिए क्या खासतोर पर घोशना ही होनी चाहिए आपके साब से देखिये महिलाओं के लिए तो और भी कुछ ऐसा हो सकता है कि उनको आउश्वता की चीज दी जा सकती जैसे उडान योजना का जो है उसका दैरा और बढाया जा सकता है आव इस परकार से क्या जिए महिलाओं को अभी तक मोबाइल अगली बार ने दैपाए क्या इस बार दे पाएंगे क्या तो ये है कुछ चीजे महिलाओं को कुछ सथा मिलेगा और ये कोशी क्या ज़ेगे मुछ रोजट है कि आपर अगे आगे वाला था वोट पर काउंट लाओंगे पांच चलिए मदन जी से इस बात का जवाब भी ले ले लेते हैं मदन जी कुछ कह रहे हैं लेकिन मैं यह कह रहा हूं इसमें देंगे चुनावी बजट में चार मेने बाद में आचार सहीता लागू हो जाएगी कितने टाइम तक सिलेंडर फिरी देंगे जो चूर चल रही थी वह आते मुख्यमंत्री जी ने क्यों बंद करी इस्टेट आई वे के लोकल लोगों के लिए टोल बंद था वह आते म पिछली बाहर के बजट के अंदर पिछली बात के महिलाओं को मोबाइल के लिए बोला था नहीं मिला कोई बात नहीं लेकिन किसानों के लिए इस तरहीं से पाते की थी किसानों की कितनी मेरे बात तो मानेंगे नहीं शाम जी मैं तो आपके मार्दम से पूछ लेता हूं कि प्रतिबंदिता यह होती है कि 2000 अगर किसान निदी के दिये जाते नहीं मुख्य मंत्री जी के दिये जाते मुख्य मंत्री जी के जैसे वादे नहीं करते अगर इस देश के अंदर पहला किसान के बारतिय जानता पार्टी ने किया और अपने वादों को किस तरीके से पूण्ड के जाता है बारते जंता पार्टी दुनिया की जूट बोलने की सबसे बड़ी मशीन है इनके प्रवक्ताओं को यह ट्रेनिंग देके बेजा जाता है कि वहां कॉंग्रेस का प्रवक्ता आए किसी अन्य पार्टी का प्रवक्ता आए या को पत्रकार साथी आए उनको जोड़ जोड़ से बोलके परभावशाली तरीके से बोल बोलके उनकी बात को दबाना है मैं आपको बताना चाहता हूँ पूरे देश की मीडिया आउस को तो पिकाव लिए करते हैं के ग्रह मंत्री अमिश्या जी ने राजस्तान के नेताओं से नाराज की परकट करी कि चार साल राजस्तान में अच्छे चल रहे हैं या कुसासम के चल रहे हैं आपके को एक बड़ा आंदोलन खड़ा नहीं किया आप उस्ते किस तरह की बात करना चाहते हूं कि अधर को बड़ा दोलन मैं बड़ा च्याओ तो बता दो तो गिनवा देता हूं चिंदा हमने इतनी अच्छी योंदाए दी दस सेकिंड दीजेगा मेरे को काली दीपक जी मैं यह कहना चाहता हूं यह कह रहे हैं कि मीडिया को हम बोल देते हैं और हम जूट बोलते हैं पर चुछता हूं कि राउल गांदी जी की प्रेस कांफरेस्स सुनिएगा वह यह कहते हैं पूरे यह जुड़े आप तीनों का बहुत बश्शुक्रिया तो कि मिलाकर हमाई आप इस खास सर्चा में इस खास शो के अंदर आपने देखा कि लगातार कांग्रेस का दावाए की ज बजट है वो लोकल भावनात होगा और उसकी घोशना है पूरी कंडा संभव नहीं होगा